नमस्ते, welcome to our channel. जैसा कि आप ये देख सकते हो, ये ब्यूटीफुल सी latkan बना के मैंने रेडी करी है। ये कॉटन फैब्रिक का latkan बनाया था मैंने। आप कोई भी फैब्रिक से ये बना सकते हो। तो आइए हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इसके लिए मैंने ये फैब्रिक ले रखा है। ये मेरे बचे हुए फैब्रिक था, ये बचा हुआ फैब्रिक था ये मेरा। इसको पहले मैंने बीच में से फोल्ड किया, फिर फोल्डेड को ही एक और बार फोल्ड करा है मैंने। तो इस तरह से ये फोर फोल्ड हो गया है। फोर फोल्ड होने के बाद आपको इसका मेज़रमेंट निकालना है। तो मैं टू एंड हाफ़ इंच लूँगी। आप चाहे तो फोर इंच लेके, टू इंच मतलब फोर इंच बन के रेडी होगी। तो अगर आपको छोटी बनानी हो तो आप फोर इंच की बना सकते हो। आप अपने हिसाब से इसको, इसकी जो गुलाई है वो अपने हिसाब से रख सकते हो। तो मैं ये ढाई इंच की बना रही हूँ। तो ढाई इंच पे मुझे इस तरह से निशान लगा लेना है इसके पूरे राउंड पे। देखिए इस तरह से मैंने एक मार्क सर्कल सा राउंड हाफ सर्कल ड्रॉ कर लिया है। अब मैं इसकी कटिंग करूँगी। तो कटिंग करने से पहले इसे मैं पिन अप कर लूँगी ताकि ये इधर उधर ना खिसके और कटिंग करने के टाइम पे मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं हो। तो देखिए मैंने इसे पिन अप कर लिया है। अब मैं यहाँ से इसकी कटिंग कर लूँगी। तो जैसे ही निशान लगाया है सेम ऐसे ही हमने इस पर कटिंग कर लेनी है। तो देखिए मैंने कट कर लिया। तो देखिए इस तरह से मुझे एक राउंड सा सर्कल मिल गया है। आप भी इस तरह से बनाएंगे तो बहुत ही ब्यूटीफुल सा सर्कल मिल, मिल जाएगा आपको। तो मैंने दो दो latkan बनाने हैं तो मुझे चार फैब्रिक चाहिए सेम मेज़रमेंट के ही। तो ये दोनों जो मेरे सर्कल बन के रेडी हुए वो फाइव इंच का है ये, क्योंकि मैंने ढाई इंच पे लिया था तो ये फाइव इंच पूरा ओपन होके आएगा। तो देखिए हमने इसको इस तरह से रख लेना है। अब मैं इसको लगाने के लिए डोरी बना के दिखाऊंगी आपको। तो डोरी के लिए मैंने ये डेढ़ इंच का कपड़ा ले रखा है, स्ट्रिप जो हमने कट करके रखी है। इसकी लेंथ मैंने डेढ़ इंच रखी है और विड्थ इसकी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने हाफ इंच का रखते हुए वन फुट का गैप देते हुए मुझे यहाँ पूरे पे सिलाई लगा लेनी है। बिल्कुल पास से सिलाई लगा रही हूँ, जितनी आप पास से लगाओगे उतनी ही आपकी डोरी जो है पतली बन के आएगी। तो इसलिए हमने एकदम बिल्कुल पास से ही हमने सिलाई लगा लेनी है। देखिए मैंने सिलाई लगा दी है। सेम ऐसे ही दूसरी भी तैयार कर लूँगी मैं। तो देखिए मैंने दोनों पे सिलाई लगा ली है। इसके यहाँ पे साइड पे हमें एक नॉट लगाना है। आप दो से तीन बार इसमें नॉट लगा सकते हैं। तो देखिए इस तरह से मैंने इसमें दो से तीन बार नॉट लगा दिया है। हमने नीडल को उल्टे साइड पे रख के अंदर इसके इन करना है। तो देखिए इस तरह से हम नीडल को पहले बाहर निकाल लेंगे। थ्रेड मैंने बड़ा ले रखा था तो इसलिए आसानी से ये बाहर निकल जाएगा। देखिए निकाल दिया मैंने। हम फैब्रिक को थोड़ा थोड़ा करके हम खींचेंगे तो ये बिल्कुल आसानी से आपकी पतली सी डोरी बन के रेडी हो जाएगी। तो देखिए जैसा कि मैं ये कर रही हूँ, आप भी सेम ऐसे ही घर पे रेडीमेड डोरी या फिर घर पे भी आप इस तरह से डोरी बना सकते हो पतली सी मैच कलर की। तो देखिए इस तरह से हमने इसको बिल्कुल थोड़ा थोड़ा करके खींचना है फैब्रिक को और ये बहुत ही आसानी से ये पतली सी डोरी बन के आ जाएगी। बिल्कुल ज़ोर नहीं लगाना है, वरना आपका ये थ्रेड टूट सकता है। तो देखिए इस तरह से मैंने इसे धीरे धीरे करके खींच लिया है। ये देखिए बाहर निकल गई है डोरी। इसको हम पूरा अच्छे से कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने ये पूरी डोरी को बाहर निकाल लिया है। सेम ऐसे ही हमने दोनों डोरियों को बना के रेडी कर लेना है। तो देखिए इस तरह से मैंने ये फैब्रिक जो हमने राउंड कट करा हुआ था, इसको हमें क्या करना है, उल्टे और सीधे का ध्यान रखना है। अगर आपका प्रिंटेड फैब्रिक है तो उल्टे सीधे का ध्यान रख के करना है आपको। जो सीधा फैब्रिक रहेगा वो अंदर साइड को रहेगा, मतलब सीधे पे सीधा रखना है और उसके उल्टे साइड पे हमें सिलाई लगानी है। तो बस इसी तरह से रखना है और इसमें कुछ एक्स्ट्रा है नहीं। अगर आपका प्लेन फैब्रिक तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर आपका प्रिंटेड फैब्रिक है तो सीधा वाला पार्ट इस तरह से रखेंगे, एक के ऊपर रख रख देंगे हम, मतलब सीधे को सीधे पे रखना है और जो सिलाई लगेगी वो उल्टे साइड पे लगेगी। तो देखिए मैंने आयरन कर लिया है ताकि ये फैब्रिक अच्छे से दिखे। तो इसके किनारे पे हाफ इंच का गैप रखते हुए हमें पूरे राउंड पे सिलाई लगा लेनी है। मैंने ये थोड़ा सा फैब्रिक को उठा उठा के हमने सिलाई लगानी है क्योंकि हमें राउंड चाहिए। तो इसके लिए हम बिल्कुल और वन इंच के लगभग हम फैब्रिक को छोड़ देंगे क्योंकि हमें यहाँ से टर्न करना होगा। मैं दूसरा भी दिखा देती हूँ आपको। देखिए बिल्कुल हाफ इंच का गैप देते हुए हमें इसमें सिलाई लगा लेनी है। लिफ्टर को मैं थोड़ा सा उठा उठा के करके इसमें सिलाई लगा रही हूँ ताकि इसमें कोई झोल नहीं आए और ये अच्छे से सिलाई इसमें लग जाए। तो ऐसे ही हमें पूरे पे लगा लेनी है और वन इंच के लगभग हम फैब्रिक को यहाँ पे इस तरह से छोड़ देंगे क्योंकि हमें यहाँ से फैब्रिक को टर्न करना होगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने सिलाई लगा दी है। सिलाई लगाने के बाद ये कुछ इस तरह से नज़र आएगा। एक्स्ट्रा थ्रेड को हम इस तरह से कट कर देंगे और इसमें हमें छोटे छोटे कट लगाने हैं ताकि जब हम इसे टर्न करें तो ये अच्छे से टर्न हो जाए और ये अच्छा लुक आएगा इस तरह से। अगर आप इस तरह से बनाओगे तो थ्रेड ना कटे, इस बात का आपको ध्यान रखते हुए इसमें छोटे छोटे कट लगा लेने हैं। तो देखिए ऑलमोस्ट मैंने कट लगा दिया। अब यहाँ से जहाँ से मैंने गैप छोड़ा था वहाँ से हम फैब्रिक को सीधा कर लेंगे अपनी साइड पे और जो सिलाई वाला पार्ट था वो अंदर चला जाएगा। तो देखिए इस तरह से ये मैंने अंदर कर दिया है और इसको भी सीधा कर लिया। दूसरे पार्ट को भी हम इसी तरह से सीधा कर लेंगे। ये भी बहुत ईजी तरीके से सीधा हो जाएगा, जैसा कि आप ये देख सकते हो। इसे फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है। ये सीधा करने के बाद आप चाहे तो इस पर आयरन कर कर सकते हैं, या अगर आपको आयरन करनी है तो आयरन कर लीजिए। मैं इस पर आयरन करूँगी तो मैं आपको आयरन करने के बाद दिखा देती हूँ। तो देखिए मैंने आयरन कर लिया। आयरन होने के बाद ये कुछ इस तरह से नज़र आएगा। अब हमें इसमें जो डिज़ाइन बनानी है उसके लिए हमें इसका पहले मिड निकालना है। तो हम फैब्रिक को बीच में से फोल्ड कर लेंगे। तो बीच में देखिए हमें इस तरह से निशान मिल जाएगा इस तरह से, और इसका हम इसी तरह से हम इसका मिड निकालेंगे दूसरे साइड पे भी। तो इस तरह से इधर साइड पे भी हमें एक इस तरह से निशान मिल जाएगा और हमें दोनों साइड पे हमें इसी तरह से निशान रख के लगा लेना है। तो फैब्रिक हम इस तरह से रखेंगे। जो प्रिंटेड वाला फैब्रिक रहेगा, जो हमने डिज़ाइन वाला फैब्रिक है वो अंदर साइड को रहेगा, उधर साइड हमें निशान नहीं लगाना है। जो जो प्लेन फैब्रिक रहेगा उधर साइड पे ही रख के हमें निशान लगाना है, क्योंकि जो प्लेन वाला फैब्रिक है वो अंदर चला जाएगा और जो प्रिंटेड फैब्रिक रहेगा वो ऊपर रहेगा। तो अगर आप इस तरह से निशान लगा रहे हो तो बिल्कुल ध्यान से निशान लगाइए, क्योंकि अगर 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 आप प्रिंटेड वाले फैब्रिक के साइड पे निशान लगाओगे तो फिर वो नीचे आएगा और अच्छा नहीं दिखेगा। तो इसलिए तो जो प्लेन वाला फैब्रिक रहेगा उसे आप ऊपर, उसके ऊपर आप निशान रख के लगाइए, फिर कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो देखिए इसी तरह से हमने ये पूरे पे निशान लगा लेना है, इसको हम डार्क कर लेंगे। इधर साइड पे भी एक और निशान लगा लेंगे। अगर आप बस इतनी ही निशान लगाएंगे ज़्यादा सही दिखेगा ये। अब मैं मुझे क्या करना है, अब हमें डोरी इसके अंदर लगानी है। इसमें सिलाई करने से पहले इसमें डोरी साथ के साथ लगानी है। तो हमें इसका मिड जो हमने निशान लगाया था वहाँ पर हम फैब्रिक को इस तरह से फोल्ड करेंगे, फिर एक और बार हमने इस तरह से फोल्ड कर लेना है और जो मिड है इसका वहाँ पे हमें छोटा सा कट लगाना है, बिल्कुल छोटा सा। तो देखिए इस तरह से छोटा सा कट लगा दिया मैंने। डोरी को हमने इस तरह से इन करनी है, सीधे साइड पर रख के हम बाहर को निकालेंगे जहाँ पे हमने निशान लगाया है। इस तरह इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो देखिए इस तरह से रख के हमने निशान डोरी अंदर कर ली है। अब हमें क्या करना है, इस पर सिलाई लगाएंगे। तो सिलाई लगाने से पहले मैं दूसरे वाले को भी आपको समझा देती हूँ। जो दूसरे वाला फैब्रिक था इसको हमने बीच में से फोल्ड किया, फिर एक और बार हमने फोल्ड किया। फोल्ड करने के बाद जो इसका मिड है हमने जो निशान लगाया था वहाँ पे हमें छोटा सा कट लगाना है इस तरह से। और इसके बाद हमने सीधे साइड से हमें डोरी को इसके अंदर से पास करना है। तो देखिए इस तरह से हम बाहर निकाल लेंगे। बिल्कुल ज़रा सा फैब्रिक हमें निकालना है, जो डोरी है हमारी ज़रा सी निकलेगी, ज़्यादा नहीं निकालना। तो इतना निकाल दिया मैंने, इसको बीच में से हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और इसमें हम सिलाई लगाएंगे। तो मैं आपको सिलाई लगा के दिखा देती हूँ। हाफ इंच से भी मतलब वन फुट का गैप लेके हमें सिलाई लगानी है, बिल्कुल किनारे से रख के हमें सिलाई लगानी है और डोरी के साइड पे हमें दो तीन से तीन बार रख के फिक्स कर लेना है। तो देखिए एक सिलाई लगा दी है मैंने। सेम ऐसे ही हमें जो जो हमने निशान लगाए हैं वैसे ही हमने इसमें पूरे पे सिलाई लगा लेनी है। और इस तरह से सिलाई लगाने के बाद जब ये डिज़ाइन बन के आएगा तो आप देखना बहुत ही अच्छा लगेगा ये। आप इस इस डिज़ाइन को आप नेट फैब्रिक पे भी बना सकते हैं, सैटिन के फैब्रिक पे भी, मतलब किसी भी फैब्रिक पे आप बना सकते हो। ये बहुत लुक अच्छा आएगा इसका। तो देखिए इस तरह से मैंने सिलाई लगा दी है। साइड साइड में मैं इसको फिक्स करते जाऊंगी ताकि थ्रेड नहीं खुले। तो देखिए इस तरह से दो साइड पे मैंने लगा दी है, तीसरे साइड पे मैं लगा रही हूँ। तो यहाँ साइड पे भी हमें इसी तरह से बिल्कुल जैसे मैंने आगे वाली सिलाई करी थी वैसे ही हमने इधर भी सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए यहाँ पे भी मैंने सिलाई लगा दी और एक जो बचा हुआ है उधर साइड पे भी हम ऐसे ही सिलाई लगा देंगे। ये जो जहाँ पे डोरी हमने अटैच करी वहाँ पे थोड़ा सा मोटा हो जाता है फैब्रिक, तो इसलिए हम थोड़ा थोड़ा करके हमें सिलाई लगाएंगे तो ये पूरी बराबर से लग के आएगी। तो देखिए यहाँ पे लगा दिया, मैं आपको दूसरी वाली भी बता देती हूँ। तो इसको भी बिल्कुल सीधे रख के हमें लगानी है।
तो यहाँ पे भी फिक्स कर लेना हमें डोरी को दो से तीन बार करके। तो देखिए सिलाई लगा दी मैंने इधर साइड पे भी। हम ऐसे ही मतलब ये पूरा हम जैसे मैं बना रही हूँ वैसे ही आपको बनानी है, बहुत अच्छी लगेगी ये बनने के बाद। तो देखिए यहाँ पे भी मैंने इसे लगा दिया है, इसमें भी सिलाई लगा दी मैंने। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और प्रेस the bell icon, जिससे आपको मेरी अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो देखिए इस तरह से मैंने ये सिलाई लगा के रेडी कर ली है। मैं अपने पूरा देखिए मैंने दोनों पीसेस पे सिलाई लगा दी है। जो डोरी है ऊपर एक्स्ट्रा उसे हम कट कर देंगे और एक्स्ट्रा थ्रेड वगैरह भी हम कट करके अलग कर देंगे। तो देखिए इस तरह से ये मेरी ब्यूटीफुल सी लटकन बन के रेडी हो चुकी है। मैं दूसरे वाले को भी दिखा देती हूँ आपको। तो डोरी को हम थोड़ा सा ऊपर साइड खींचेंगे तो ये बहुत ही अच्छा सा शेप बन के आएगा। तो देखिए इस तरह से मेरी डोरी बन के सॉरी लटकन बन के रोड रेडी हो गई है विद डोरी। तो होप you like it. अगर आपको आज की मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो और प्लीज़ अपने कमेंट्स में बताइए कि आपको आज की मेरी वीडियो कैसी लगी और प्लीज़ वीडियो पूरी देखा करिएगा और वीडियो को लाइक भी किया करिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, thank you.